इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU के तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि June 2024 एग्जाम के लिए आपको Assignment कैसे बनाना होगा। Assignment बनाने की पूरी नई Guidelines आ चुकी है, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। और इसमें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताया गया है, जैसे कि Assignment का आंसर लिखते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, जो क्वेश्चन है इसको आपको कैसे अरेंज करना है, जो आंसर है इसको आपको कैसे एक्सप्लेन करना है, जब आप Assignment को सबमिट करने के लिए जाएंगे तो वहां पर आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। और आज मैं आपको इन सभी चीजों के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले ये जो पीडीएफ फाइल है इसे मैं अपने Telegram Channel पर डाल दूंगा, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही में इसका लिंक भी मैंने नीचे दे रखा है। देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया गया है, तो वीडियो को पूरा आप जरूर देखिए। सबसे पहले यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपके पास जितने भी सब्जेक्ट है उन सभी का आपको अलग-अलग Assignment बनाना होगा। जैसे कि आपके पास ये जितने भी सब्जेक्ट रहते हैं तो यहाँ पर जो आपको थ्योरी का सब्जेक्ट दिया जाता है इन सभी का ही आपको सेपरेटली Assignment बनाना होता है अलग-अलग फाइल में। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जब आप Assignment का आंसर लिखना शुरू करेंगे तो जो आंसर है वो आपको अपने शब्दों में लिखना है, कहीं से आपको आंसर को कॉपी नहीं करना है। और साथ ही में यह भी बताया गया है कि जब आप Assignment का आंसर लिखना शुरू करेंगे तो जितना भी वर्ड लिमिट बताया गया है आपको वर्ड लिमिट में ही लिखना है। जो आपका Assignment का क्वेश्चन पेपर रहता है इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया जाता है, जैसे कि बताया गया है 20 नंबर के क्वेश्चन के लिए 500 वर्ड, 10 नंबर के क्वेश्चन के लिए 250 वर्ड। तो Assignment के क्वेश्चन पेपर पर लिखा हुआ रहता है वर्ड लिमिट की आपको जो आंसर है वो कितने वर्ड में देना है। तो इससे ये रहेगा कि जो आप एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो उसमें आपका बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर आप इसे अपने शब्दों में लिखेंगे, अच्छे से समझ के सोच विचार करके लिखेंगे तो इससे आपका एग्जाम की तैयारी भी हो जाएगा। और यहाँ पर आपको सबमिशन के बारे में बताया गया है कि आपको सबमिट किस तरीके से करना है। तो पहले तो यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि IGNOU में ये रहता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका Assignment बना करके सही टाइम पर सबमिट करना होता है एग्जाम स्टार्ट होने से पहले। और अगर आपको नहीं पता है कि अभी आप June 2024 एग्जाम के लिए Assignment जमा करने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और फिर यहाँ पर आपको वही चीजें बताया गया कि अगर आपने जुलाई 2023 सेशन में Bachelor Degree, Master Degree, diploma या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो आप Assignment सबमिट करने के लिए एलिजिबल है। और इसके लिए जो आपका Assignment है वो आपका मार्च में सबमिट होगा। मार्च के फर्स्ट वीक से जो Assignment सबमिशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर लास्ट डेट आपको 31 मार्च बताया गया है, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 30 अप्रैल तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ सबमिशन के बारे में बताया गया, तो इसमें आपको ये बताया गया कि जो भी आपका स्टडी सेंटर है, स्टडी सेंटर पर जा करके आपको अपना Assignment ऑफलाइन मोड में सबमिट करवाना होगा। लेकिन इसमें क्या है कि कई बार बदलाव कर दिया जाता है, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि इस वाले पोस्ट पर आ सकते हैं, यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। कई बार इसमें आपको ऑनलाइन भी सबमिट करने के लिए भी ऑप्शन दे दिए जाते हैं। तो मार्च में, तकरीबन मार्च में सभी रीजनल सेंटर की तरफ से Assignment सबमिशन का मोड आपको बता दिया जाएगा, तो वो मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। इस वाले पोस्ट को आप टाइम टू टाइम चेक करते रहना। और बाई चांस अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से Assignment सबमिशन का मोड आपको नहीं बताया जाता है तो जो भी आपका स्टडी सेंटर है, स्टडी सेंटर पर जाकर के आपको अपना Assignment ऑफलाइन मोड में सबमिट करना होगा, जो कि आपको यहाँ पर भी वही चीजें बताया गया है। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जब आप Assignment को सबमिट करने के लिए जाएंगे स्टडी सेंटर पर, तो वहां पर आपको क्या है कि एक रिसिप्ट दिया जाएगा Assignment को सबमिट करने के बाद, जो कि कुछ ऐसा रहता है। तो ये जो रिसिप्ट रहता है ये आपको संभाल करके रखना होता है, आपको फेंकना नहीं है, संभाल करके रख लेना, क्योंकि बाद में अगर आपके Assignment का नंबर अपडेट नहीं होता है तो ये दिखाने के बाद ही जो आपका Assignment का नंबर है वो अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर आपको ये भी बताया गया कि आपके पास जितने भी Assignment है उन सभी का आप फोटो कॉपी करवा लीजिए, जेरोक्स कॉपी करवा लीजिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप फोटो कॉपी करवाएंगे तो इसमें आपके काफी ज्यादा पैसे लग जाएंगे। तो ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि आप जितने भी Assignment बनाएंगे तो उन सभी का आप पीडीएफ फाइल बना करके रख लीजिए। तो इससे ये फायदा होता है कि बाद में अगर आपके Assignment का नंबर अपडेट नहीं होता है तो ये पीडीएफ फाइल दिखाने के बाद भी जो आपका Assignment का नंबर है उसको अपडेट कर दिया जाता है। फिर यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शंस बताए गए हैं, जिसमें कि आपको ये बताया गया कि जो Assignment का फ्रंट पेज रहता है उस पर आपका क्या क्या डिटेल्स मेंशन रहना चाहिए। तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने डिटेल में बता रखा है कि किस तरीके से फ्रंट पेज वगैरह आपको फिलअप करना होगा, फ्रंट पेज कहाँ से डाउनलोड करना होगा। वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यानी कि जो पहला पॉइंट है इसको हम स्किप करते हैं, आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पर। तो यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि जो आपका Assignment है इसको आप केयरफुली देखिए कि जो Assignment बनाने का इंस्ट्रक्शंस है उसमें आपको क्या बताया गया है और ये आपको कहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर देखिए जो Assignment का क्वेश्चन पेपर रहता है इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक इंस्ट्रक्शंस भी बताया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं Guidelines फॉर Assignment से। तो इसमें आपको बताया गया कि आपको Assignment बनाना कैसे है। तो वही यहाँ पर भी आपको बताया गया कि पहले जो Assignment का क्वेश्चन पेपर है उसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस बताए गए उसको आप अच्छे से पढ़िए। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको बताया गया कि Assignment के क्वेश्चन पेपर पर जो भी Guidelines दिया गया उसी को ध्यान में रखते हुए जो Assignment है उसका आंसर लिखना आप शुरू कीजिए। लेकिन उससे पहले यहाँ पर और भी कई चीजें बताया गया है कि जब आप Assignment का आंसर लिखना शुरू करेंगे तो आपके माइंड में क्या-क्या पॉइंट्स रहने चाहिए, तो वो यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए Assignment का जब आप आंसर लिखना शुरू करेंगे तो पहले आपको एक प्लानिंग करना है। जो क्वेश्चन है यानी कि जो Assignment का क्वेश्चन रहता है तो क्वेश्चन को आपको अच्छे से पहले केयरफुली पढ़ना है कि उसमें आपसे क्या पूछा गया है। उसके बाद फिर आपको क्या करना है कि यूनिट्स तैयार करने हैं, यानी कि जो किताबें हैं वो आपको पढ़ना है और किताबों में ही आपको आंसर को ढूंढना है। और ढूंढने के बाद आपको सेम टू सेम नहीं लिखना है, उसे आपको समझना है, फिर अपने शब्दों में लिखना है। शब्दों में लिखने से पहले आपको इसका पॉइंट्स बनाना है कि आप आंसर को किस तरीके से लिखेंगे, पॉइंट वाइज लिखेंगे या फिर पैराग्राफ वाइज लिखेंगे। अगर पैराग्राफ वाइज लिखेंगे तो उसको आप किस तरीके से अरेंज करेंगे, कौन सा पैराग्राफ ऊपर आएगा, कौन सा बीच में आएगा, कौन सा नीचे आएगा, ये आपको पहले खुद एक अच्छे से तैयार करना है, माइंड में ही प्लानिंग करना है और फिर आपको लिखना शुरू करना है। तो लिखना शुरू करने से पहले भी यहाँ पर आपको कई चीजों के बारे में बताया गया है। पहले आप एक रफ आउटलाइन जो आंसर का है वो तैयार कीजिए और जो इंस्ट्रक्शंस वगैरह बताए गए उसी को ध्यान में रखते हुए आपको जो आंसर है वो लिखना है, क्लियरली लिखना है। और अगर पैराग्राफ में लिखते हैं तो पैराग्राफ में भी आपको अच्छे से क्लियर एक्सप्लेन करके बताना है। और फिर यहाँ पर आपको प्रेजेंटेशन बताया गया है कि इसको आपको किस तरीके से प्रेजेंट करना है। तो देखिए, जब आप Assignment का जो आंसर है वो डिसाइड कर लेते हैं, पॉइंट वगैरह बना लेते हैं, पैराग्राफ बना लेते हैं, एक रफ फिगर तैयार कर लेते हैं कि जब आप अपने आंसर से सेटिस्फाई हो जाते हैं तो उसके बाद फिर आपको फाइनल वर्जन में लिखना शुरू करना है। और जब आप लिखेंगे तो उसमें क्या है कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया उसको आपको अंडरलाइन करना है या फिर पॉइंट वाइज लिखना है, तो वो आपको खुद ही डिसाइड करना है। अगर कोई चीज इंपॉर्टेंट है तो उसको आपको अंडरलाइन करना है या फिर उसको आप पॉइंट वाइज भी लिख सकते हैं। और यहाँ भी बताया गया है कि जो वर्ड लिमिट है उसका आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है, वर्ड लिमिट से ज्यादा नहीं लिखना है, थोड़ा बहुत ज्यादा हो जाएगा 10-15 वर्ड, और लेकिन वर्ड लिमिट से कम तो बिल्कुल ही नहीं लिखना है। Assignment के क्वेश्चन पेपर पर जैसा कि मैंने आपको दिखाया यहाँ पर दिया जाता है कि कौन से क्वेश्चन के लिए कितना वर्ड लिखना होगा, तो वो आप क्वेश्चन पेपर पर देख लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया 4 नंबर वाले पॉइंट में कि जो आंसर है वो आपको ए फोर साइज के रूल्ड पेज पर ही लिखना होगा। और जब आप आंसर लिखना शुरू करेंगे तो आपको लेफ्ट साइड में 4 सेंटीमीटर का मार्जिन छोड़ना होगा। और यहाँ पर बताया गया है शब्दों के बीच में जब आप आंसर लिखेंगे तो शब्दों के बीच में स्पेस होना चाहिए, थोड़ा सा गैप होना चाहिए। तो इससे ये रहेगा कि मार्जिन वगैरह आप छोड़ेंगे, शब्दों के बीच में स्पेस देंगे तो उसको अच्छे से रीड किया जा सकता है और जब टीचर चेक करेंगे तो उसको अच्छे से चेक किया जा सकता है, अच्छे से इवेल्युएट किया जा सकता है। कहीं पर अगर कमेंटमेंट होता है तो उस पर कमेंट भी किया जा सकता है। और यहाँ पर आपको फिर से बताया गया है कि जो आंसर है वो आपको अपने हाथों से ही लिखना है, यानी कि खुद से लिखना है, इसे आपको प्रिंट नहीं करना है और टाइप नहीं करना है। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो आंसर है वो आपको यूनिट्स यानी कि ब्लॉक यानी कि किताबों में से सेम टू सेम नहीं लिखना है, यानी कि IGNOU की तरफ से जो आपको स्टडी मटेरियल दिया गया है इसमें से आपको आंसर को सेम टू सेम कॉपी नहीं करना है। अगर कॉपी करते हैं, पकड़े जाते हैं तो ऐसे में आपको 0 नंबर दिया जाएगा या फिर बहुत ही कम नंबर दिए जाएंगे, जो कि यहाँ पर भी क्लियरली मेंशन किया गया है। तो आप क्या कीजिए कि जो किताबें दिया गया पहले आप उसको पढ़िए, समझिए और पढ़ने के बाद जो आपको समझ में आता है फिर आंसर आपको अपने शब्दों में ही लिखना होगा। तो इससे ये रहेगा कि एग्जाम की तैयारी भी आपकी हो जाएगी और आंसर भी आप अच्छे से लिख पाएंगे। नीचे करते हैं तो यहाँ पर आपको और भी बहुत से इंपॉर्टेंट चीजें बताया गया है। इसमें आपको ये बताया गया है कि जो आंसर है Assignment का ये आपको किसी दूसरे स्टूडेंट का कॉपी नहीं करना है। अगर आप कॉपी करते हैं और इसको नोटिस कर लिया जाता है, यानी कि अगर आप पकड़े जाते हैं तो ऐसे में आपका जो Assignment है इसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा क्या है कि IGNOU में ग्यारह और भी ऐसे कारण हैं जिसके वजह से आपका Assignment रिजेक्ट किया जा सकता है, जिसके बारे में मैंने इस वीडियो में डिटेल में बता रखा है। Assignment को लिखना शुरू करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा, बल्कि आपके लिए मैं आपको कंपलसरी बोलूंगा कि इस वीडियो को आप देख लेना, ताकि बाद में आपके साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, आपका Assignment रिजेक्ट ना हो। क्योंकि अगर आप Assignment को बना लोगे, बाद में रिजेक्ट हो जाएगा तो वही है, फिर से मेहनत करना पड़ेगा, फिर से लिखना पड़ेगा। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपके पास जितने भी सब्जेक्ट है तो सभी सब्जेक्ट का आपको अलग अलग Assignment बनाना है। यानी कि अगर आपके पास चार सब्जेक्ट है तो चार आपको अलग अलग फाइल बनाना है, आठ Assignment है तो आपको आठ अलग अलग फाइल बनाना है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको Assignment का क्वेश्चन लिखना है और क्वेश्चन नंबर भी डालना है। अब देखिए Assignment का जो क्वेश्चन है वो आपको किस कंडीशन में लिखना है, तो ये मैं आपको समझा देता हूं। तो यहाँ पर देखिए जो आपका Assignment है इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया, अगर क्वेश्चन का साइज छोटा है तो इसको आप लिख सकते हैं, अगर क्वेश्चन का साइज काफी ज्यादा बड़ा है तो आप इसको मत लिखिए, बस आप क्वेश्चन नंबर डाल दीजिए, उसके बाद आप आंसर लिख सकते हैं। क्योंकि ये रहता है कि जो Assignment है यानी कि Assignment का क्वेश्चन पेपर है, ये आपको Assignment के साथ अटैच करना होता है, तो इससे भी आपका काम चल जाता है। और यहाँ पर आपको फिर से बताया गया है कि जब आप Assignment को स्टडी सेंटर पर सबमिट करेंगे तो सबमिट करने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट दिया जाएगा कोऑर्डिनेटर की तरफ से, जो कि ऐसा रहता है Assignment सबमिशन का स्लिप, ये आपको संभाल करके रखना होगा। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर Assignment को सबमिट करने से पहले अगर आपने स्टडी सेंटर चेंज करवाने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है और आपका स्टडी सेंटर चेंज हो चुका है, स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल पर अपडेट हो चुका है नए स्टडी सेंटर का डिटेल्स, तो आपको नए स्टडी सेंटर पर ही Assignment को सबमिट करना होगा। लेकिन अगर आपने स्टडी सेंटर चेंज करवाने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है लेकिन वो चेंज नहीं हुआ है, तो जो आपका पुराना वाला स्टडी सेंटर है, जो ओरिजिनल स्टडी सेंटर है, वहीं पर आपको अपना Assignment सबमिट करना होगा। यहाँ पर बताया गया है कि Assignment का जो पेज है वो आपको किस तरीके से अरेंज करना है। तो सबसे पहले तो आपका फ्रंट पेज रहेगा, उसके बाद जो Assignment का क्वेश्चन है यानी कि जो क्वेश्चन रहता है यानी कि ये जो क्वेश्चन पेपर है ये आपको उसमें अटैच करना होगा। उसके बाद फिर आपका हैंड रिटर्न Assignment रहेगा और सबसे ऊपर आपको एक IGNOU का जो आईडी कार्ड है वो भी आपको अटैच करना होता है। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि Assignment सबमिट करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो जो आपका Assignment है उस पर आपका इनरोलमेंट नंबर, आपका नाम और आपका एड्रेस अच्छे से करेक्ट लिखा हुआ रहना चाहिए। इसके अलावा जो Assignment का टाइटल है और Assignment का नंबर है ये भी क्लियरली लिखा हुआ रहना चाहिए। ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो आपका Assignment का क्वेश्चन पेपर रहता है तो यहाँ पर ये Assignment का कोड दिया गया है, ये कोड और जो सब्जेक्ट है उसका पूरा नाम लिखा हुआ रहता है। तो ये जो है अच्छे से क्लियरली लिखा हुआ रहना चाहिए। यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो आपका Assignment है जब आप तैयार कर लेते हैं, सबमिट करने से पहले आपको जो सीट है उसको आपको अच्छे से फाइल में लगाना है या फिर टैग से लगाना है या फिर धागे से बांध करके सबमिट करना होगा। यहाँ पर आपको एक चीज और बताया गया है कि जो चैनल फाइल होता है आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरीके से जो चैनल फाइल होता है यानी कि ये जो डंडी वाला फाइल रहता है ये आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इसके जगह पर आप टैग का इस्तेमाल कर सकते हैं, धागे का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर ऐसे फाइल का इस्तेमाल करना है जिसमें डंडी लगा हुआ ना हो।
अगर आप डंडी वाले फाइल का इस्तेमाल करते हैं तो आपके कुछ पेज जो है वो मिसप्लेस्ड हो सकते हैं, तो ऐसे में फिर आपके कम ही नंबर आएंगे। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जब आप Assignment का आंसर लिखते हैं तो उसमें क्या रहता है कि सेक्शन दिया जाता है, तो आपको सेक्शन वाइज ही उसका आंसर लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं सेक्शन ए हो गया और यहाँ पर देखेंगे तो सेक्शन बी हो गया, या फिर सेक्शन वन टू थ्री इस तरीके से लिखा रहता है, या फिर हिंदी में लिखा हुआ रहता है। तो जो सेक्शन दिया गया है वो आपको सेक्शन वाइज ही जो Assignment का आंसर है वो आपको लिखना है। और यहाँ पर आपको नोट करके बताया गया है कि जो आपका Assignment है इसका तीस परसेंट आपके जो फाइनल रिजल्ट आता है यानी कि फाइनल में ऐड होता है। तो इससे ये रहता है कि जो आपका ओवरऑल परसेंटेज है वो इंक्रीज हो जाता है। तो जो Assignment है इसको आप अच्छे से बनाइए ताकि इसमें आपको अच्छे नंबर मिले, क्योंकि अगर एक बार आप इसको बना देते हैं, सबमिट कर देते हैं, तो जब ये चेक हो जाता है तो इसमें आपको जितने नंबर मिलते हैं तो इसमें यह है कि आप पेपर को यानी कि Assignment को दोबारा से चेक नहीं करवा सकते हैं। जो नंबर मिल गया वही रहेगा परमानेंटली, इसको आप चेंज वगैरह नहीं करवा सकते हैं और ना इसको आप दोबारा से चेक करवा सकते हैं। तो इसलिए जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा Assignment आप तैयार कीजिए ताकि आपको अच्छे नंबर दिए जाए। और इसके अलावा मैंने एक वीडियो भी बना रखा है जो कि ये है, इस वीडियो को आप देख सकते हैं। इसमें मैंने कुछ ऐसे टिप्स बता रखे हैं, तरीके बता रखे हैं जिनको अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको अच्छे नंबर दिए जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।